दोस्तों चलिए बात करते हैं सुखन मलेशिया टी ट्वेंटी जो KED VS PUP के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा, एक बेहतर मुकाबला हो सकता है। तो दोस्तों इसमें हम लोग एक बेहतर तरीका से मैं कॉम्बिनेशन बताऊंगा। देखो वीडियो में जो बताता हूं लगभग 100% वर्क करता है, फिर भी आप लोग क्यों नहीं फोकस करते हो भाई? कल ही जीएल जीता, मिनी जीएल मैंने जितवाया 2-3 मैच में यार, बहुत सारे लोग जीएल विन करें, तो थोड़ा सा आप क्यों नहीं फोकस करते हो? बस फाइनल team आए, बस फाइनल team, क्या फाइनल team में रखा है भाई? फाइनल team तो वो मैं देता ही हूँ, वो अलग की बात है, खुद से थोड़ा सा करूँ ना। फाइनल team में क्या होता है कि अच्छा भी जाता है, क्लेश होता है, मज़ा नहीं आता है ज़्यादातर। और यहाँ पर एक दो चेंज बताता हूँ, वो करते हो तो कितना शानदार विनिंग होता है, कोई आसपास नहीं रहता। तो वो फिर से मैं बताऊँगा, वीडियो को फोकस करो, अच्छा जाएगा। तो दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबले को खेल रहे हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि वहाँ पर फाइनल team मिलेगी। बहुत सारे ऐसे में जिनका लाइनअप नहीं आता है और मैं उनका लाइनअप देता हूँ और विन करने का चांस अधिक हो जाता है, क्योंकि लोगों का बहुत सारे प्लेयर मिसिंग रह जाते हैं और हम लोग इनका फ़ायदा उठा लेते हैं। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा, इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहाँ पर सारा कुछ फाइनल team वगैरह तो मिलेगा ही, तो इस वजह से हमारे चैनल को आप ज्वाइन कर लो। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं, उनसे आपको बचना है, जो कि हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे दोनों टीमों का। KED की team जो है, देखो एक मुकाबला इनका ओवेंडेड हो गया यानी बारिश की वजह से, एक मुकाबला एफ आसरी गजब का ऑलराउंडर है। एम इरफान की, मोहम्मद इरफान की बात करें विकेट कीपिंग ठीक ठाक ऑप्शन है। अरीफ यूसुफ जो कि आपको गेंदबाजी में नजर आएंगे, लेकिन बेहतरीन ऑलराउंडर है। अब इनकी गेंदबाजी देखी जाए तो गेंदबाजी आप खुद ही देख लो, ये इनका गेंदबाजी रहा था। मलिक ने 4 विकेटें ले गए, अरीफ यूसुफ ने भी 4 विकेट, टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करता है। हालांकि मलिक टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी नहीं करते। ये फसरी एक ही विकेटें ले गए, लेकिन भैया ये ओपन आता है, तो एक अच्छा मुकाबला हो सकता है। बस कैप्टन वाइस आपको किनको किनको देना आपको समझ में आ गया। यहाँ पर तो दो आपको नज़र ही आ गया होगा, गेंदबाजी पे देखोगे तो एक तीसरा भी नज़र आ गया होगा। तो ये सब करो, खुद से करो, बेहतर आएगा। डेली के डेली बेहतर जा रहा है तो बेहतर क्यों नहीं हो सकता। अब बात करें अगले team का, तो देखो इनका देखा जाए तो लास्ट के मुकाबले ये काफ़ी सारे खेले हैं। ऐसा पार्ट टाइम गेंदबाजी के लिए भी जाने जाते हैं, ये बढ़िया है। एम अहमद कैप्टन वाज के लिए भी अपने team की तरफ से बेस्ट ऑप्शन है। इनके अलावा कोई खास है नहीं। गेंदबाजी के ऊपर बात करें तो गेंदबाजी के ऊपर में ये जो मैंने कैप्टन वाज 3 विकेटें ले गए, साथ में पैंतालीस सॉरी इकतीस रन की पारी खेली। इनके अलावे भी कुमार की बात करें, 1 विकेट ले गए, अच्छा गेंदबाज है, इकोनॉमी देखो लाजवाब है। इनके अलावे एल निजाम की बात करें, इनका भी इकोनॉमी ज़बरदस्त है, पंद्रह रन देकर एक विकेट, अरवन विकेटें नहीं लिया, लेकिन इनका भी इकोनॉमी देखो तो ये भी ले सकता है, तो ये भी बढ़िया प्लेयर आपको हो जाएगा। आर जया गोबल की बात करें, देखो अगर यदि इनकी टीम पहले गेंदबाजी करके इनका सिलेक्शन है चार परसेंट, हम भी अपने टीम पे नहीं पिक करूंगा सेफ्टी में, लेकिन कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन हो जाए, क्योंकि डेथ ओवर में ये बंदा गेंदबाजी करवाता है, हल्का फुल्का बल्लेबाजी भी इनको आता है, यानी कि ये ट्रंप कार्ड होगा फुल रिस्की टीम में, रिस्की टीम में नहीं, फुल रिस्की टीम में, क्योंकि इनका सिलेक्शन काफ़ी कम है। सवारी की बात किया इस सवारी की, तो देखो इनका रिकॉर्ड उतना खास नहीं है, फिर भी गेंदबाजी एक आध दो ओवर करवाया जाता है। अगर यदि हो सकता है जया गोबल ज़्यादा इनको पिटाई पड़े और इनसे ज़्यादा ओवर कराया जाए तो फिर ये हिट कर सकता है। अब इनकी दूसरी देखी जाए ईसाक यहाँ पर फिर से सत्ताईस रन की पारी खेली, कोई और यहाँ पर खड़ा नहीं हो पाए, क्योंकि एस एस ई एल की टीम जो थी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, उनके सामने बेहतर प्रदर्शन करना नामुमकिन था और दो सौ इक्यावन रन का पीछा कर रहा था, आप सोच सकते हो और भी ज़्यादा मुश्किल हो गया, नहीं तो ये एक सौ बीस पच्चीस तो ईजी मार सकते थे। गेंदबाजी देखी जाए एम अहमद फिर से विकेटें ले गए, बल्लेबाजी भी अच्छा करता है, कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है। भी कुमार भी एक विकेट, इसके बाद दो विकेटें ले गए। सवारी को यहाँ पर दो ओवर दिया गया, पिटाई तो पड़ी, एक विकेट यहाँ पर ले गया। यहाँ पर देख सकते हो आर जया गोबल की बात करें, इनको पिटाई पड़ रही है, लेकिन ये बंदा डेथ ओवर में गेंदबाजी करता है। ये दोनों स्पिनर का इकोनॉमी काफ़ी बढ़िया था, इनका और इनका दोनों बेहतर स्पिनर है भी। सामने की टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, इस वजह से दोनों को पिटाई पड़ी। इनसे पहले वाले मैच में क्या शानदार इन्होंने गेंदबाजी किया। तो दोस्तों दोनों टीमों का हम लोगों ने स्कोर कार्ड देख लिया, एक टीम ने एक मुकाबला खेला, एक ओवेंडेड हो गया, दूसरा टीम ने दो मुकाबले ऑलरेडी खेले हैं और ज़बरदस्त रिकॉर्ड भी दिखाई दिया। तो दोस्तों चलिए सबसे ज़्यादा जो है वो है महत्वपूर्ण कॉम्बिनेशन, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूं। फिलहाल जो अपडेट चल रहा है वो है फ्री में टी शर्ट कैसे लेना है। सारे भाइयों को मैंने फ्री में टी शर्ट दिलवाया, अभी भी किन्हीं को नहीं मिला वो भी आसानी से ले सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पे वीडियो पिन होगा, उनकी सहायता से। इनके अलावे भी कुछ जानकारी लेना हो तो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो ना, मैं वहाँ पर सारे लोग के रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों चलिए अब चलते हैं मैच के एनालिसिस पे, किस प्रकार से मैंने टीम बना के रखा, क्या इस कॉम्बिनेशन पे छेड़खानी करनी चाहिए, किन के जगह किन को लेना चाहिए। विकेट कीपिंग सेक्शन में इनसे बेहतर मुझे लगा नहीं और होना भी नहीं चाहिए। बात करें बल्लेबाजी सेक्शन में, देखो इनका रिकॉर्ड अज जक्यूवन की बात किया तो ठीक ठाक रिकॉर्ड उतना खास नहीं है, लेकिन रिकॉर्ड ठीक ठाक है, ट्राई करना चाहिए। अब बात करेंगे यहाँ पर अजमी को, तो मैं यहाँ पर एम अरब अजमी को यहाँ पर पिक किया हूँ। अच्छी खासी ये बल्लेबाजी कर लेते हैं और हल्की फुल्की पार्ट टाइम गेंदबाजी के लिए भी जाने जाते हैं। अब यहाँ पर बात की जाए यहाँ पर इसाक की, तो लगातार इन्होंने बल्ले से अच्छा योगदान दिया, तो इस वजह से मैंने इनको यहाँ पर पिक किया हूँ। अब बात करें यहाँ पर क्रिस योगेश का, तो इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, लेकिन जीएल के लिए ज़्यादा बेहतर उतना खास कर नहीं पाता। भी कुमार को आंख बंद करके पिक करना, ए मलिक को भी आंख बंद करके पिक करना, ए चाहे काल अमीन को भी आंख बंद के, के पिक करना है। अब इनका सिलेक्शन कम है, फिर भी इनको पिक करना है, कैप्टन वाज भी चाहो तो दे सकते हो। सिलेक्शन पे जाना ही नहीं, Domestic Playing11 फैमिली के जितने लोग हैं सिलेक्शन पे कभी मैं नहीं जाता हूँ। एक परसेंट प्लेयर अगर जो सिलेक्शन है वो बेहतर तो मैं उनको कैप्टन देता हूँ। वन साइडेड विन हो, वन साइडेड लॉस हो, जो रिकॉर्ड है तो भैया रिकॉर्ड है। तो ये पसरी का रिकॉर्ड बेहतर है, कैप्टन वाज के लिए बेस्ट ऑप्शन है, तो क्यों ना पिक करें। कैप्टन वाज के ऊपर इनके ऊपर जा सकते, पिक तो दूर की बात है भैया। तो चार बेहतर ऑलराउंडर लिया, इनसे बेहतर चार ऑलराउंडर कोई हो नहीं सकता, भले ये लोग खराब प्रदर्शन कर दे लेकिन रिकॉर्ड तो ज़बरदस्त है। ये यूसुफ ये भी ऑलराउंडर है, हालांकि दुर्भाग्य है कि ये गेंदबाजी सेक्शन पे नहीं तो दिक्कतें हो जाती, ऑलराउंडर पे रहता तो। तो गेंदबाजी पे एक बेहतरीन ऑलराउंडर मिल रहा है जो कि कैप्टन वाज के लिए भी आप इनके ऊपर सोच सकते हो और दे भी सकते हो। डी बरिहन की बात करें, एक बेहतरीन स्पिनर है, इस वजह से मैंने पिक किया। इनके जगह चाहो तो यहाँ पर सैमुअल को भी पिक कर सकते, दोनों अच्छा खासा स्पिनर है, दोनों का रिकॉर्ड लगभग अच्छा खासा है। अब यहाँ पर बात करें, इनको एक मैच में गेंदबाजी मिला था, बाकी का नहीं मिला। अब देखोगे इनका सिलेक्शन बेहतर हो जाए, ये विकेट ले जाए एक विकेट, तो आप कहोगे भैया उनको क्यों नहीं पिक किया, तो भैया आप खुलेआम है, आप पिक कर सकते हो, लेकिन हमारे team पे फिलहाल रिकॉर्ड जिनका बेहतर है उनका ही जगह बनेगा। एल हाइकम की बात करें, इनको मैं पिक किया, इनका देखोगे इकोनॉमी रेट क्या था, गजब का था, तो इस वजह से मैंने इनको पिक यहाँ पर किया हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप चाहो तो डी बहिरन के जगह यहाँ पर आप इनको भी पिक कर सकते हो, के एरिवन, इनका इकोनॉमी रेट आपको पता हुआ काफ़ी बढ़िया था, तो ये दोनों में से किसी को डिसाइड कर दो। देखो ये विकेटें ले गया भैया, लेकिन इनका रिकॉर्ड बेहतर नहीं है, बाद में मुझे मत बोलना, इनका रिकॉर्ड बेहतर है, ये पिक कर सकते हो। तो ये तीन में से एक, दो और ये एक हो गया तीन, इन तीन में से किसी एक के साथ आपको जाना चाहिए, ये खुद आपको डिसाइड करना चाहिए। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर डी बहिरन को यहाँ पर पिक किया हूँ, इनके अलावा एक ऑलरेडी यहाँ पर भी गेंदबाज हो जाता है। अब कैप्टन वाज के लिए देखा जाए तो देखो कैप्टन वाज के लिए यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन कौन कौन से हैं। पहला नाम यहाँ पर आएगा ए यूसुफ, दूसरा आएगा यहाँ पर नाम हैकाल अहमद का, तीसरा नाम आएगा ए फसरी का, चौथा नाम आएगा ए मलिक का। तो चार बेहतर है यहाँ पर कैप्टन वाज के लिए और इनसे बेहतर कोई हो नहीं सकता। तो इन चार के ऊपर आपको किन के ऊपर जाना है ये आपको खुद डिसाइड यहाँ पर करना होगा। ये हो गया यहाँ पर तीन और एक यहाँ पर चार, तो इन चार में से किन्हीं एक के ऊपर आपको जाना चाहिए, खुद डिसाइड करो। और यहाँ पर एक गेंदबाज के जगह यहाँ पर तीन ऑप्शन है, यहाँ पर इनके जगह आप किन्हीं को भी पिक कर सकते हो, एक एक ऑप्शन है। तो ये सब आपको करना चाहिए, जीएल पर ट्राई करो, बेहतर रहेगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। तो उसके बाद मैं अपडेट करूँगा क्या स्मॉल लीग के लिए बेहतर है या फिर जीएल के लिए बेहतर है। जीएल के लिए बेहतर रहेगा तो मैं एक से अधिक team भी दे सकता हूँ। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं इस मैच के अपडेट के साथ। फिलहाल टेलीग्राम चैनल पे Domestic Playing11 पर आपको सारा अपडेट मिल जाएगा।